नमस्कार दोस्तों, ये बात आप सब लोगों को पता ही होगी कि भारत के अंदर अभी फाइटर जेट की शॉर्टेज देखने को मिल रही है, क्योंकि हम भारी मात्रा में रशिया के फाइटर जेट्स का प्रयोग करते थे, जैसे MiG 29 S, इसका भी हम लोगों ने काफी प्रयोग किया, कई सारे एम आई जी हम लोगों ने खरीदे, बट अब एम आई जी जो है वो अपने लास्ट स्टेज पे आ चुके हैं। अब एम आई जी के अंदर अपग्रेडेशन की आवश्यकता है, साथ में ग्लोबल लेवल पे नई टेक्नोलॉजी आ चुकी है। भारत के पास में मैक्सिमम 4.5 जनरेशन तक के ही फाइटर जेट देखने को मिलते हैं, जो कि 4.5 जनरेशन भी हम लोगों ने रफेल लिया हुआ है। उसके अलावा हमारे पास में और कोई भी फिफ्थ जनरेशन का फाइटर जेट अभी देखने को नहीं मिलता। वहीं भारत को फाइटर जेट की आवश्यकता है चाइना के, पाकिस्तान के थ्रेट के चलते। इसलिए भारत ने रिसेंटली, आपको याद होगा तो, एक ग्लोबल लेवल की सबसे बड़ी फाइटर जेट की डील निकाली थी, जिसके अंदर कई सारी कंट्रियों ने पार्टिसिपेट किया था। रशिया भी अब भारत के अंदर अपना इंटरेस्ट दिखा रहा है। अभी तक रशिया भारत को एमआईजी देता था, हम भी कह रहे थे भाई हम तो एमआईजी ही लेंगे, बट अब रशिया का कहना यह है कि हम एमआईजी की बजाय आपको su 75 checkmate देना चाहते हैं, जो कि रशिया का फिफ्थ जनरेशन फाइटर जेट है। पर भारत ने यह कह दिया है कि हम आपका ये फाइटर जेट नहीं लेना चाहते। क्यों नहीं लेना चाहते, इस चीज को मैं शुभेंद्र चौहान डिटेल में आप लोगों के साथ में चर्चा करूंगा। बट उसके पहले आप लोग मेरे साथ में S R C ten Telegram group के ऊपर जुड़ सकते हो। मेरे क्लास की अपडेट, पीपीटी, पीडीएफ सब कुछ आपको हमें मिल जाएगी। UPSC CSE की तैयारी करना है, India के टॉप एजुकेटर से ऑफलाइन क्लास के अंदर पढ़ना है, तो आप लोगों के पास में अच्छा मौका है। Unacademy केवल ऑनलाइन ही रहा, Unacademy अब ऑफलाइन भी आ चुका है। दिल्ली के करोलबाग, मुखर्जी नगर के अंदर, Prayagraj की सिविल लाइंस के अंदर हमारे सेंटर्स खोले जा चुके हैं, जहां पर India के टॉप एजुकेटर्स द्वारा आप लोगों को GS, CSAT, current affairs, ethics option यानी कंप्लीट UPSC CSE की तैयारी कराई जाएगी। जो जो सब्जेक्ट प्रीलिम्स, मेंस, इंटरव्यू में आते हैं सब आपको तैयार कराया जाएगा, वो भी वन ऑन वन मेंटरशिप और Test Series के साथ, एक ऐसे प्लेटफॉर्म से जो सबसे ज़्यादा रिलायबल है। 2023 के अंदर टॉप 10 में 4 बच्चे, टॉप 20 में 10 बच्चे और टोटल 315 बच्चे Unacademy से UPSC CSE के अंदर क्वालिफाई हुए, जिसके बाद पूरे देश के अंदर सबसे बेस्ट रिजल्ट Unacademy से आए थे। अगर आपको भी Unacademy से जुड़ना है तो नीचे डिस्क्रिप्शन के अंदर मैंने 2 लिंक दी हुई हैं, उन लिंक को खोलना, वहां पर जो भी डिटेल आपसे मांगे उनको फिल आउट करना, फिर हमारी टीम आपको रीच आउट करेगी, कंप्लीट गाइडेंस आप लोगों को देगी आपकी प्रिपरेशन के लिए। साथ में आपको फ्री स्टडी मटेरियल दिया जाएगा और आप लोगों को बताया जाएगा कि आप किस तरीके से Unacademy के अंदर जुड़ सकते हो। देखो, अब भारत की अगर मैं बात करूं तो पूरे वर्ल्ड के अंदर हमारी फोर्थ लार्जेस्ट एयरफोर्स है। हम दुनिया की बेस्ट एयरफोर्स में से एक जाने जाते हैं और हमारी एयरफोर्स को और मजबूत बनाने के लिए हम लोगों को चाहिए फाइटर जेट्स। हम लोगों ने MiG 29 का प्रयोग काफ़ी मात्रा में किया हुआ है और हम MiG 29 UPG variant को लेना चाहते हैं।
इसके अलावा हम लोगों ने ग्लोबल लेवल पे एक डील भी निकाली है जो कि दुनिया की सबसे बड़ी फाइटर जेट की डील है। हम लोगों ने कहा है कि हम 20 बिलियन डॉलर के फाइटर जेट लेंगे, जिसके बाद ग्लोबल लेवल की जितनी भी बड़ी बड़ी कंपनी है वो सब भारत के पास आई कि हमको ये डील दे दो, हमको ये डील दे दो, कि 20 बिलियन डॉलर की डील मिलना कहीं भी नहीं होता। ये पूरे वर्ल्ड में कोई भी इतनी बड़ी डील नहीं निकालता, भारत ने इतनी बड़ी डील निकाली, जिसके बाद कई सारी कंट्रियों का इंटरेस्ट भारत के अंदर देखने को मिला। सिमिलरली रशिया का भी इंटरेस्ट यहां पर देखने को मिला, क्योंकि रशिया को भी समझ में आ गया ना कि भारत को फाइटर जेट की आवश्यकता है। अब रशिया का है S U seventy five Checkmate light fighter jet, जो कि एक फिफ्थ जनरेशन फाइटर जेट है। फिफ्थ जनरेशन फाइटर जेट होने के साथ में ये एक ओपन आर्किटेक्चर कॉन्फ़िगरेशन के अंदर बना हुआ यूनिक आर्टिफिशियल इंटेलिजेंस टेक्नोलॉजी वाला एयर टू सरफेस वेपन और एयर टू एयर वेपन से लेद है। साथ में इसका वजन, इसके अंदर जो पेलोड है वो लगभग 60 टन तक का आप यूज कर सकते हो और 6 टारगेट को ये एक साथ हैंडल कर सकता है। ये सुखोई S U fifty seven Felon के ही मॉडल का अपग्रेडेड वर्जन है। बहुत अच्छा फाइटर जेट पूरे वर्ल्ड के अंदर माना जा रहा है। रशिया चाहता है भारत इस फाइटर जेट को ले ले, क्योंकि रशिया इसके पहले मिडिल ईस्ट के अंदर गया था। मिडिल ईस्ट ने इस फाइटर जेट को लेने से मना कर दिया, कोई भी कस्टमर इनको मिला नहीं। अब भारत ने ऑलरेडी सुखोई 30 M K I, M I G twenty nine और एम आई जी ट्वेंटी वन को यूज़ किया है। अब अगर आप एम आई जी ट्वेंटी वन को देखोगे तो काफ़ी पुराने हो चुके हैं और इनको अपग्रेडेशन की आवश्यकता है। कई सारे फाइटर जेट ऐसे हैं जो अब उनकी अवधि खत्म होने वाली है, इस कारण से भारत को नए फाइटर जेट की आवश्यकता तो है। तो फिर हम सुखोई 75 फाइटर जेट क्यों नहीं ले रहे रशिया से? रशिया तो कह रहा है कि हम दे देंगे। और रशिया के साथ में दिक्कत तो ऐसी भी देखने को मिल रही है कि रशिया जो है उसके पास में एक समय पर लगभग 33 बायर्स हुआ करते थे हथियारों के, पर अब जब से रशिया यूक्रेन वॉर हुआ है उसके बाद से लोगों ने रशिया से दोस्ती करना कम कर दिया है, जिसके बाद अभी रशिया के पास केवल 13 ही मार्केट है जहां पर वो अपने डिफेंस के एक्सपोर्ट कर सकता है। उसमें से सबसे बड़ा मार्केट कोई है तो भारत। मिडिल ईस्ट ने हथियार लेने से मना कर दिया, जहां पर इनसिक्योरिटी, दूसरी इनसिक्योरिटी साउथ एशिया में, वो भारत दुनिया का सबसे बड़ा आम का इंपोर्टर है। तो रशिया ने सोचा कि चलो हम लोग इनको चिपका देते हैं हमारा सुखोई 75। पर भारत का कहना यह है कि देखो फिफ्थ जनरेशन फाइटर जेट जो आप हमको देना चाहते हैं वो तो हम खुद ही बनाएंगे, क्योंकि भारत के अंदर इंडिजिनाइजेशन और आत्मनिर्भर भारत को हम प्रमोट कर रहे हैं, और भारत के अंदर एडवांस मीडियम कॉम्बैट एयरक्राफ्ट जो कि एक फिफ्थ जनरेशन फाइटर जेट होगा, भारत का खुद का develop, single seat double engine और ऑल वेदर काम करने वाला ये फाइटर जेट हम लोगों को देखने को मिलता है। ये फाइटर जेट हम लोग खुद ही बनाना चाहते हैं तो हम रशिया से क्यों लें? पहला कंसर्न तो ये है। दूसरा कि रशिया जो है उसके अंदर ना इंटरनली इश्यूज चल रहे हैं, क्योंकि ये यूक्रेन से युद्ध कर रहा है, खुद को ही हथियारों को सप्लाई करने में दिक्कत आ रही है। एस फोर हंड्रेड बड़ी मुश्किल है, थोड़ा वो सप्लाई हुआ हमारा। अब अगर मैं सुखोई 75 की बात करूं तो क्योंकि देखो सीधी सी चीज है, आर्मी वगैरह के जितने भी लोग हैं उनका मेजर फोकस जो है वो यूक्रेन वॉर के ऊपर है। ऐसी कंडीशन में जो हथियार का प्रोडक्शन है वो बहुत ज़्यादा नहीं हो पाता, होता भी है तो वो फिर रशिया खुद यूज कर जाता है। ऐसी कंडीशन में जो नए मॉडल्स हैं, जो नए प्रोजेक्ट हैं, उनके ऊपर रशिया बहुत ज़्यादा डेवलपमेंट कर नहीं पा रहा। जैसे ये सुखोई 75 ही ले लो, सुखोई 75 कहने के लिए कह रहे हैं कि भैया भारत आप ले लो, पर दिक्कत यह है कि इनका जो सुखोई 75 है 2016 तक बन जाना था और इसकी पहली फ्लाइट 2023 के अंदर और 2024 के अंदर होनी चाहिए थी। अभी तक इन्होंने कोई भी फ्लाइट करके दिखाई नहीं, हमने देखा भी नहीं सुखोई 75 है कैसा, हमने उसको उड़ता देखा ही नहीं, तो हम कैसे ले लें भाई साहब। वहीं तीसरी तरफ देखो रशिया जो है वो पाकिस्तान को भी हथियार बेचता हुआ दिखाई दे रहा है, जबकि रशिया ने भारत को प्रॉमिस किया था कि हम पाकिस्तान को हथियार नहीं भेजेंगे, बट जो हथियार रशिया ने भारत को बेचे हैं वही हथियार उन्होंने पाकिस्तान को ही भेज दिया, जैसे M I thirty five M. वहीं दूसरी तरफ एक एडवांस अनमेंड एरियल व्हीकल यानी कि एक ड्रोन है जिसका नाम है सुपर कैम, उसे भी पाकिस्तान को बेचा गया है जो कि भारत के खिलाफ यूज़ हो रहा है, जिसके कारण से भारत को अब ये लग रहा है कि भाई हम इंडिजिनसली हमारे हथियार को बनाएं तो ज़्यादा बेहतर है। अब हम लोग हमारे डिफेंस के इंपोर्ट को कम भी करना चाह रहे हैं और हम डाइवर्सिफाई भी करना चाह रहे हैं, हम रशिया के ऊपर से डिपेंडेंसी भी कम करना चाह रहे हैं। एक समय था जब रशिया के पास में दुनिया के बेहतरीन हथियार हुआ करते थे, पर अब वो समय नहीं रहा। अब कई सारे और नए प्रोड्यूसर उभर के आ चुके हैं, इवन भारत खुद भी एक प्रोड्यूसर है। तो ये चीज़ हम लोग को यहाँ पर देखने को मिल रही है, जिसके कारण से भारत जो है वो सुखोई 75 को नहीं खरीद रहा है, जबकि बार बार रशिया से प्रेशर आता हुआ दिखाई दे रहा है कि आप इस सुखोई 75 को खरीद लो। अभी रिसेंटली भी इनके द्वारा ये प्रेशर जो है वो दिया गया है। आई होप ये सही बातें आपको समझ में आई होंगी। लेक्चर अच्छा लगा हो तो लाइक करना, लेक्चर बहुत अच्छा लगा हो तो नीचे साथ ही कमेंट करना। UPSC CSE की तैयारी करना है, India के टॉप एजुकेटर से ऑफलाइन क्लास के अंदर जुड़ना है तो आप लोगों के पास में अच्छा मौका है। अगर आपको Unacademy के साथ में जुड़ना है तो इस वीडियो को एंड तक देखना।